उत्पत्ती अध्या एक्तीस तब यहवा ने याकुब से कहा अपने पित्रों के देश और अपनी चन्मभूमी को लोड़ जा और मैं तेरे संग रहूंगा। तब याकुब ने राहल और लिया को मैदान में अपनी भेड बक्रियों के पास बुला कर कहा तुम्हारे पिता के मुख्डे से मुझे समझ पड पता है कि वह तो मुझे पहले की नाई अब नहीं देखता पर मेरे पिता का परमिश्वर मेरे संग है और तुम भी जानती हो कि मैंने तुम्हारे पिता की सेवा शक्ती भर की है और तुम्हारे पिता ने मुझे से चल करके मेरी मजदूरी को दस बार बदल दिया परंतु प चित्ती वाले बच्चे तेरी मजदूरी ठहरेंगे तब सब भेड़ बक्रिया चित्ते वाले ही जनने लगी और जब उसने कहा कि धारी वाले बच्चे तेरी मजदूरी ठहरेंगे तब भेड़ बक्रिया धारी वाले जनने लगी इस रिती से परमिश्वर ने तुम्हारे पि बक्रियों पर चड़ रहे हैं, सो धारी वाले, चित्ते वाले और धब्बे वाले हैं। जहां तुने एक खंबे पर तेल डाल दिया और मेरी मननत मानी थी। अब चल इस देश से निकल कर अपनी जन्मभूमी को लड़ जा। तब राहल और लिया ने उससे कहा क्या हमारे पिता के घर में अब भी हमारा कुछ भाग वा अंश बचा है। क्या हम उसकी दुरुष्टी में पराए न ठहरी। देख उसने हमको तो बेच डाला और हमारे रूपे को खा बैठा है। सो परमिश्वर ने हमारे पिता का जितना धान ले लिया है। सो हमारा और हमारे लड़के बालों का है। अब जो कुछ परमिश्वर ने तुझ से कहा है सो कर। तब याकुब ने लड़के बालो और स्त्रियों को उंटो पर चढ़ाया और जितने परश्यों को वह पदनराम से इकटा करके धनाड्य हो गया था सब को कनान में अपने पिता इसह के पास ले जाने की मनसा से साथ ले गया लाबान तो अपनी भेडों का उन कतरने के लिए चला गया था और राह अपने पिता के गुरह देवताओं को चुरा ले गई सो याकूब लाबान अरामी के पास से चोरी से चला गया उसको न बताया कि मैं भाग जाता हूँ वह अपना सब कुछ लेकर भागा और महानत के पार उतर कर अपना मुह गिलात के पहाड़ी देश के ओर किया तीसरे दि लाबान को समाचार मिला कि याकूब भाग गया है सो उसने अपने भाईयों को साथ लेकर उसका साथ दिन तक पीछा किया और गिलात के पहाड़ी देश में उसको जापकड़ा तब परमिश्वन ने रात के स्वप्न में अरामी लाबान के पास आकर कहा सावधान तू याकूब से न तो भला कहना और न बुरा और लाबान याकूब के पास पहुँच गया याकूब तो अपना तंबू गिलाद नाम पहाड़ी में खड़ा किया पड़ा था और लाबान ने भी अपने भाईयों के साथ अपना तंबू उसी पहाड़ी देश में टब लाबान याकुब से कहने लगा तूने यह क्या किया कि मेरे पास से चोरी से चला आया और मेरी बेटियों को ऐसा ले आया जैसा कोई तलवार के बल से बंदी बनाएगे तू क्यों चुपके से भागाया और मुझसे बिना कुछ कहे मेरे पास से चोरी से चलाया, नहीं तो मैं तुझे आनंद के साथ मुरुदंग और वीना बजाते और गीत गवाते विदा करता, तुने तो मुझे अपने बेटे-बेटियों को चुमने तक न दिया, तुने मुर्खता किये, तुम लोगों की हानी करने की शक्ति मेरे हाथ में तो है, पर तुम्हारे पिता के परमिश्वर ने मुझसे बीती हुई रात में कहा, सावधान रह, याकुब से न तो भला कहना और न बुरा, भला अब तु अपने पिता के घर का बड़ा अभिलाशी होकर चला आया, तो चला आया, पर मेरे तु अपनी बेटियों को मुझसे छीन ले, जिस किसी के पास तु अपने देवताओं को पाए सो जीता न बचेगा, मेरे पास तेरा जो कुछ निकले सो भाई बंधों के सामने पहिचान कर ले ले, क्योंकि याकूब न जानता था कि राहिल गुरुह देवताओं को चुरा ले आई है, यह सुनकर लाबान, याकूब और लिया और दोनों दासियों के तंबू में गया, और कुछ न मिला, तब लिया के तंबू में से निकल कर राहिल के तंबू में गया, राहिल तो गुरुह देवताओं को उंट की काठी में रखके उन पर बैठी थी, सो लाबान ने उसके सारे तंबु में टटोलने पर भी उन्हें न पाया। राहल ने अपने पिता से कहा, हे मेरे प्रभु, इससे अप प्रसन्न न हो कि मैं तेरे सामने नहीं उठी, क्योंकि मैं स्त्रीधर्म से हूँ। तब याकुब क्रोधित होकर लाबान से जगडने लगा, और कहा, मेरा क्या अपराध है, मेरा क्या पाप है, कि तुने इतना क्रोधित होकर मेरा पीछा किया है, तुने जो मेरी सारी सामगरी को टटोल कर देखा, सो तुझको अपने घर की सारी सामगरी में से क्या मिला, कुछ मिला हो तो उसको यहाँ अपने और मेरे भाईयों के सामने रखते, और वे हम दोनों के बीच न्याय करे, इस बीस वर्षों से मैं तेरे पास रहा, इनमें न तो तेरी भेडबकरियों के गरभगिरे, और न ते मैं तेरे पास न लाता था, उनकी हानी मैं ही उठाता था, चाहे दिन को चोरी जाता, चाहे रात को, तु मुझी से उसको ले लेता था, मेरी तो यह दशा थी कि दिन को तुम्हे घाम और रात को पाला मुझे खा गया, और नींध मेरी आखों से भाग जाती थी, बीस तेरी भेडवकरियों के लिए सेवा की, और तुने मेरी मजदुरी को दस बार बदल डाला, मेरा पिता, मेरे पिता का परमेश्वर, अर्थात इब्राहीम का परमेश्वर, जिसका भह इसहाग भी मानता है, यदि मेरी ओर न होता, तो निश्च तु अब मुझे छूचे जाने देता, मेरे दुख और मेरे हाथों के परिश्वर को देखकर, परमेश्वर ने बीती हुई रात में तुझे दप्टा, लाबान ने याकुब से कहा, ये बेटिया तो मेरी ही है, और ये पुत्र भी मेरी ही है, और ये भेडवकरिया भी मेरी ही है, और जो कुछ उनों आपस में वाचा बांधे और वह मेरे और तेरे बीच साक्षि ठेरे तब याकुब ने एक पत्थर लेकर उसका खpopा खडा किया तब याकुब نे अपने मपर भाय बन्धों से कहा पत्थर इकटा करो यह सुनकर उन्होंने पत्थर इकटा करके एक धेर लगाया और वही धेर के पास उन्होंने भोजन किया। उस धेर का नाम लाबान ने तो यज्र सहादु था पर याकुब ने जिलियाद रखा। लाबान ने कहा कि यह धेर आज से मेरे और तेरे बीच साक्षी होंगा। इस कारण उसका नाम जिलियाद रखा गया। और मिस्पा भी क्योंकि उस इस ने कहा कि जब हम एक दूसरे से दूर रहे तब यहवा मेरी और तेरी देख भाल करता रहे यदि तु मेरी बेटियों को दुख दे वा उनके सिवाय और स्रिया बैहा ले तो हमारे साथ कोई मनुशतो न रहेगा पर देख मेरे तेरे बीच में परमिश्वर साक्षी रहेग फिर लाबान ने याकुब से कहा इस धेर को देख और इस खंबे को भी देख जिसको मैंने अपने और तेरे बीच में खड़ा किया है यह धेर और यह खंबा दोनों इस बात के साक्षी रहे कि हानी करने की मनसा से न तो मैं इस धेर को लांग कर तेरे पास चाऊँगा न जो परमेशर है सो हम दोनों के बीच न्याय करें तब याकुब ने उसकी शपत खाए जिसका भै उसका पिता इसहाक मानता था और याकुब ने उस पहाड पर मेलबली चड़ाया और अपने भाई बंधों को भोजन करने के लिए बुलाया सो उन्होंने भोजन करके पहाड पर राद बिताए बिहान को लाबान तड़के उठा और अपने बेटे-बेटियों को चूम कर और आशिवाद दे कर चल दिया और अपने स्थान को लवट गया उत्पत्ति अध्याय 32 और याकुब ने भी अपना मार्ग लिया और परमेशर की दूत उसे आ मिले उनको देखते ही याकुब ने कहा यह तो परमेशर का दल है सो उसने उस स्थान का नाम महनेम रखा तब याकुब ने सेर देश में अर्थात एदोम देश में अपने भाई एसाव के पास अपने आगे दूत भेज दिये और उसने उन्हें यहां आग्या दी कि मेरे प्रभू एसाव से यो कहना कि तेरा दास याकुब तुछ से यो कहता है कि मैं लाबान के यहां परदेशी होकर अब तक रहा और मेरे पास गाय बैल, गद्धे, भेडवक्रिया और दास तासिया है सो मैंने अपने प्रभू के पास इसलिए संदेश भेजा है कि तेरी अनुगरह की दुरुष्टी मुझ पर हो वे दूत याकुब के पास लवट के कहने लगे हम तेरे भाई एसाव के पास गये थे और वह भी तुछ से भेट करने को चार सो पुरुष संग लिये हुए चला आता है तब याकुब निपट डर गया और संकट में पड़ा और यह सोचकर अपने संगवालों के और अपने भेडबकरियों और गाय बैलों और उंटों के भी अलग-अलग दो दल कर दिये कि यदि एसाव आकर पहले दल को मारने लगे तो दूसरा दल भाग कर बच जाएगा फिर याकुब ने कहा हे यहोवा हे मेरे दादा इब्राहिम के परमेश्वर हे मेरे पिता इसहा के परमेश्वर तुने तो मुझ से कहा कि अपने देश और जन्व भूमी में लवट चा औ और मैं तेरी भलाई करूंगा तुने जो जो काम अपनी करुणा और सच्चाई से अपने दास के साथ किये है कि मैं जो अपनी छड़ी ही लेकर इस यरदन नदी के पार उतराया सो अब मेरे दो दल हो गए है तेरे ऐसे ऐसे कामों में से मैं एक के भी योग्या नहीं हूँ कि वह आकर मुझे और मा समेत लड़कों को भी मार डाले तुने तो कहा है कि मैं निश्चे तेरी भलाई करूंगा और तेरे वन्श को समुदर की बालु के किनकों के समान बहुत करूंगा जो बहुतायत के मारे गिने नहीं जा सकते और उसने उस दिन की रात वही बिताई औ और जो कुछ उसके पास था उसमें से अपने भाई एसाव की भेट के लिए चाठ चाठ कर निकाला अर्थात दो सो बकरिया, बीस बकरे और दो सो बेडे और बीस मेंधे और बच्चों समेत दूध देने वाली तीस उंटनिया और चालिस गाए और दस पैल और बीस गधिया और उनके दस बच्चे इनको उसने जुन्ड जुन्ड करके अपने दासों को सौप कर उनसे कहा मेरे आगे बढ़ जाओ और जुन्डों के बीच बीच में अंतर रखो फिर उसने अगले जुन्ड के रखवाले को यहाग्या दी कि जब मेरा भाई एसा तुझे मिले और पूछ जाता है और ये जो तेरे आगे-ागे है सो किसके है तब कहना कि यहाँ तेरे दास याकूप के है है मेरे प्रभु एसा ये भेट के लिए तेरे पास भेजे गये है और वहाँ आप भी हमारे पीचे-पीचे आ रहा है और उसने दूसरे और तीसरे रखवालों को भी बरन उन सभों को जो जुंडों के पीछे-पीछे थे ऐसी ही आग्या दी कि जब एसा तुमको मिले तब इसी प्रकार उनसे कहना और यह भी कहना कि तेरा दास याकूब हमारे पीछे-पीछे आ रहा है क्योंकि उसने यह सोचा कि यह भेट जो मेरे आग्यागे जाती है इसके द्वारा मैं उसको शांत करू और उसके क्रोध को शांत करके तब उसका दर्शन करू हो सकता है कि वह मुझसे प्रसन हो जाए सो वह भेट याकूब से पहले पार उतर गई और वह आप उस रात को चावनी में रहा उसी रात को वह उठा और अपनी दोनों स्त्रियों और दोनों लौंडियों और ग्यारह लड़कों को संग लेकर घाट से यब्बोक नदी के पार उतर गया और उसने उन्हें उस नदी क पार उतर दिया वरन अपना सब कुछ पार उतर दिया और याकूब आप अकेला रह गया तब कोई पुरुष आकर पहफटने तक उससे मलयुद्ध करता रहा जब उसने देखा कि मैं याकूब पर प्रबल नहीं होता तब उसकी जांग की नस को चुआ सो याकूब की जांग की नस उससे मलयुद्ध करते ही करते चड़ गई तब उसने कहा मुझे जाने दे क्योंकि भोर हुआ चाहता है याकूब ने कहा जब तक तु मुझे आशिर्वाद न दे तब तक मैं तुझे जाने न दूँगा और उसने याकूब से पूछा तेरा न नाम क्या है उसने कहा याकूब उसने कहा तेरा नाम अब याकूब नहीं परन्तु इसरायल होगा क्योंकि तु परमेश्वर से और मनुष्यों से भी युद्ध करके प्रबल हुआ है याकूब ने कहा मैं बिंती करता हूँ मुझे अपना नाम बता उसने कहा तु मेरा नाम क्यों पूछता है तब उसने उसको वही आशिरवाद दिया तब याकूब ने यह कहकर उस्थान का नाम पनियल रखा कि परमिश्वर को आमने सामने देखने पर भी मेरा प्रान बच गया है पनुयल के पास से चलते चलते सुरिय उदय हो गया और वह जांग से लंगडाता है पारन यही है कि उस पुरुष ने याकूब की जांग की जोड में जंगानस को छुआ था